नमस्कार, मैं हूं ANUPam ANOOP, आप देख रहे हैं THE Khabardar News. आइए नजर डालते हैं REWA से जुड़ी हुई प्रमुख पांच खबरों पर। दुआरी धान खरीदी केंद्र में नौ दिन से चल रहे धरना स्थल पर राज्य सभा सांसद श्री राजमणि पटेल धरना स्थल पर पहुंचकर अनशनकारी श्री चोटीवाला एवं किसानों से मुलाकात की और धान खरीदी के लिए सरकार से बात करने की बात कही। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो REWA जिले के गोविंदगढ़ थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम अमिलकी में ट्रक और बाइक की भिड़ंत में एक युवक की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि बाइक सवार जैसे ही सड़क पार करने की कोशिश कर रहा था, वैसे ही आ रहे ट्रक से उसकी टक्कर हो गई, जिसमें हादसे में हेलमेट पहने शख्स तो बच गया, लेकिन दूसरे युवक की मौत हो गई। बढ़ते हैं तीसरी खबर की ओर। तो चाकघाट थाना में पदस्थ थाना प्रभारी शेर अली खान जी का पनवार थाने के लिए स्थानांतरण होने पर थाना परिसर में विदाई समारोह का आयोजन किया गया। वहीं नवागत थाना प्रभारी राम शिरोमणि बागरी का स्वागत बंदन हुआ। REWA लोकसभा सीट से CONGRESS प्रत्याशी रहे सिद्धार्थ तिवारी ने ओला प्रभावित क्षेत्रों का दौरा कर पीड़ित किसानों से कहा कि ओलावृष्टि से उत्पन्न स्थिति से चिंतित न हो, कमलनाथ सरकार आपके साथ है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो सोहागी थाना अंतर्गत ग्राम मझगमा पोखरी टोला कुआं में मिली लाश की शिनाख्त हुई। दिनेश कुमार बहरोलिया पिता मान सिंह बहरोलिया ग्राम मझगवा पोखरी टोला के रूप में पहचान हुई है और बताया जा रहा है कि मृतक कबूतर का शिकार करने के लिए कुएं में उतरा था, जिससे उसकी मौत हो गई। मृतक के जेब में मरा हुआ कबूतर भी प्राप्त हुआ है। खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए THE Khabardar News के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।
खबरदार हिंदी NEWS चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए THE Khabardar Hindi NEWS channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।